तरफ से कार्थिक सर है कार्थिक सर वेलकम सर थैंक यू सब्सक्राइब आज आये हो एंवीडिया ने काफी एफर्ट डाले है हमारे स्टोर पे हर तरह के स्ट्रीमर को और ब्रैंड के परसंज को बुलाने के लिए थैंक यू सो मच अवीडिया और इनो 3D सकी तरफ से आपको छो भी आने के साथ हें और सिर हम काफी अच्छे अच्छे श ह्यांव तो काफिये ब्रांड को आते हैं बीड एक तरफ से थाइज किके सिर्फोर्षヤ The यह सिंपल मेरे प्रेशन से है जिसे आप जानते हो कि AAC ली पार्टनर काम होता है NVIDIA ने टेक्नोलोजी बनाया जो एंड उसर तक पहुंचाने का थाम हमारा रहे तो उसमें पहले तो प्रड़क्त आता है तो प्रड़क्त के कुछ फीचर होता है जैसे आप देखरों कि यहाँ पर एक 4080 Super जो एक triple fan version है और यहाँ पर एक और है जो 4070 Super जो एक twin fan version है तो हर कोई जो system बनाता है उसके लिए अलग-अलग decision factors होते है कोई बहुत बड़ा एक workstation बनाते हो कोई बोलेगा कि मेरे desk पे जगा नहीं मैं एक छोटे रूम में रहता हूं मैं पास पेस नहीं है याप कुछ होते हैं जो चाते हैं कि मुदम ज्यादा cluttered हो अपना disk बनाना चाहते हैं जिसमें एक छोटा ग्राफिका फिट हो तो AAC काम यह होता है कि NVIDIA का technology हर तरीके से कि कस्तमर को यूज करने में आसान होना चाहिए कस्तमर को सूचना नहीं पढ़ना चाहिए तो इसलिए आप देखते हो कि हमारे पास twin fan version आते हैं triple fan फिर आप जानते ही हो कि हमारे पास water blocks वाले आते हैं जो frostbite version है जो बहुत enthusiast रहते हैं जिनको बहुत अच्छा बढ़िया सबसे बेस्ट कूलिंग चाहिए मुझे नहीं लगता कि मेरे competition के पास रहते हैं तो जो frostbite version जो water blocks वाला है तो वह अपने पास है इसके रहाँ आप आईचिल black bowl जो एक 240 mm Aio cooler के साथ तो हर तरीके से देखा जाए एंड यूजर के लिए उसके performance के लिए उसके लिए हम भी GPU बनाएं ताकि उनको NVIDIA का टेक्नोलिशी यूज करने में आसानी होता है Simply पहले ब्राइंच के पास में Simply एक ही card आता था जो black color का अभी तो white color के भी काफी card आ रहे और हमारा Inno3D में आइचिल ग्राफिक card जो है white color के भी अंदर वह भी काफी aesthetics के साब से काफी premium रहता है Simply मैं पूछना चाहरा था कि आपका ये 2X 3X के बीच में तो हमें different पता चल गया आपका आइचिल और normal version के अंदर क्या different रहता है build quality में या फिर as a performance अगर आप देखोगे ना ये कुछ cards होते हैं जो two slots वाले होते हैं और उसमें components parts अलग उसके जाते हैं अगर आप आइचिल देखोगे तो उसमें फरक रहता है in terms of heat sink तो थोड़ा रहता है क्योंकि उसका purpose ही अलग है जिसको तकलीफ है उसके PC में फिट नहीं होता है वो one slot वाला लेता है जिसको ultimate performance ही उसके पास जगह है तो obviously वो आइचिल वर्शन प्रिफर करते हैं आपको RGB elements से सब भी मिल जाते हैं तो बहुत सारे enthusiasts gamers रहते हैं जिनको RGB elements बहुत पसंदा तो उनके लिए वो specifically बनाया है Thank you so much sir हमारा viewers के हर question का जवाब almost मिल गया है और final मेरा question है कि warranty terms क्या रहता है हमारा Inno 3D graphic card का कोई भी अगर customer buy करें जैसे कोई customer मेरा है बैंगलूर कोई है Mumbai में कोई है दिली में तो warranty कहां से कैसे मिलती आते होगा है उसके लिए हमारे service partner agency है जो कैसे इंफो सब्सक्राइब करते हैं जो बहुत सारे ब्रैंट्स के लिए करते हैं बहुत सब्सक्राइब और warranty terms जो है आप यहां तरी रहे हो clearly mentioned है कि तीन साल warranty thank you so much sir thank you आप ऐसा ही हस्ते रहिए और thank you so much so friends यह थे हमारे Inno 3D की तरफ से आने वाले जिसको ट्राइब करना है कोई particular product तो मुझे लगता है कि उनको SCL Gaming Store यहां पंशंक्री बैंकलोर में आना चाहिए तो आपको बहुत एक wide variety of components मिलता है वाचर है डेमो system लगया हुए मैंने लेका racing wheel setup यह सब है तो मुझे लगता है कि सबको experience करना चाहिए थैंक्यू सर और specially inno3D का भी वहारे पास डेमो है आप आईए हमारा store पे पेले try करिए उसके बाद में बाइक करिए मिलता है भी आपको सब्सुर्म मिलता है तो अर model मुझे कर दो गित दित काया खोरो आपको मुझे कनाओ झाल झाल